वेल्कम बैग स्टुडेंट्स तुडे आई इसल टीजी यू सम अधर टोपिक्स रिलेटेट टू चैप्टर ट्वेल द अर्थ एंड इस कंपेनियन्स ओके स्वाटें टू में बच्चों आज में आप लोगों को जो है चैप्टर ट्वेल में कुछ और दी टोपिक्स परहूंगा ठीक है और इसके बाद जो है जो कुछ को सन अंसर जो है बच गया है वो आपको बताया जाएगा तो हम बात करते हैं सेप आप दा अर्थ के बारे में we also have photographs of the earth taken by astronauts from space ships astronauts are the people who go into the space earth का photographs जो है astronauts के द्वारा लिया गया है space ships से astronauts जो है ऐसे लोग हैं जो space में जाते हैं the earth is round but why does it look flat earth जो है round है लेकिन ये flat क्यों डिखती है the earth is very big प्रित्पी जो है बहुत बड़ी है we can see only a small part of it हम इसका कुछी part जो देख पाते हैं this small part appears flat to us जो आपको जो है flat जो है दिखाई पड़ता है ठीक है अब जानिए movements of the earth the earth is moving all the time earth shows two types of movements बच्चों इस टॉपी को ध्यान समझे प्रित्पी जो है हमेशा movement करती रहती है ठीक है यह दो तरह का movement जो करती है एक है rotation और दूसरा का है तो revolution पहले हम बात करते हैं rotation का rotation of the earth the earth spins like a top on an imaginary line this line passes through the center of the earth vertically and joins the two foes this line is called the axis this spinning of the earth on its own axis is called rotation बच्चों आप टॉप देखें जिस तरह से आप टॉप को जो spin करते हुए देखते हुएगा उसी तरह से प्रित्पी भी जो है वो spin करती है ठीक है अपने axis पर और प्रित्पी जो अपने axis पर spin करती है इसी का नाम क्या है rotation the earth completes one rotation in 24 hours इसी जो है one rotation को पूरा करने में 24 hours का समय लेती है this rotation causes day and night और इसी rotation कारण जो है दिन और रात होते हैं आप देखते हैं क्रित्पी पर दिन होता है रात भी होती है कारण क्या है तो rotation of the earth ठीक है यहां पर एक activity देखिए यहां पर to show how day and night occur आप क्या कीजिए यहां पर एक spherical जो आप जब ले लीजिए है न जो spin कर सकता हो और यहां पर torch से इसको क्या कीजिए तो यहां यहां जो है torch कोन कीजिए देखिए यह पार्ट चमकिएगा तो यहां क्या होगा दिन होगा और इस पार्ट में क्या होगी तो रात होगी अब यहीं इसको घुमाते जाएए क्या है मान लेजिए फुटबॉल है या सम्टिंग अधर अब्जेक्ट है इसको आप स्पिन करते ठीक है इस तरह से दिन और रात होते हैं इतना ध्यान लिखेगा नेक्स वीडियो के हम आपको बताएंगे revolution of the earth ओके थेंक यू